यस, नेक्स्ट स्टूडेंट से मिलाता हूं अनामिका से, जिसकी ऑल इंडिया 210 रैंक है। अनामिका ने भी फाइनल ईयर के साथ यह रैंक ली है। अनामिका बेसिकली भोपाल को ही बिलोंग करती है और जब ये फाइनल ईयर में थी तो क्योंकि इनके सीनियर्स को इन्होंने देखा था पढ़ते हुए, तो इसको लगा कि कॉलेज के साथ मैनेजमेंट मुश्किल होगा, तो क्यों ना हम पेन ड्राइव से पढ़ लें। पर क्योंकि भोपाल की थी, मैंने इससे जब एक बार बात करी और इसको समझाया कि आप भोपाल के हो, आप आ सकते हो क्लास में, देन इसने फिजिकल क्लास भी करी। और क्योंकि इनका जो कॉलेज है नूतन कॉलेज, वो काफी प्रेशर रहता है वहां पर, कॉलेज रेगुलर जाना और असाइनमेंट्स वगैरह कंप्लीट करना, ऐसे में कई बार बच्चे रुक जाते हैं, पर ये नहीं रुकी और आज आपके सामने रिजल्ट है। तो आप अपनी एक सक्सेस स्टोरी जो आपको लगता है, पहले तो ये कि एमसीए का डिसाइड कब किया, क्या प्लान किया, और फिर पढ़ाई जब करी तो फाइनल ईयर के साथ क्या-क्या आपके साथ प्रेशर आया, क्या-क्या स्ट्रगल करे आपने, वो सब आप अपने जूनियर्स को बताएं। और आपकी रैंक के लिए आपको बहुत सारी बधाई।
First of all thank thank you sir. First of all thank you for Sharad sir, Prateek sir and all Impetus staff. मैंने जब ये फर्स्ट ईयर में ही सोचा था कि मैं एमसीए भी करूँगी, uh, लेकिन तब पता नहीं था किसी भी एंट्रेंस एग्ज़ाम के बारे में कि जो एमसीए के लिए भी होता है। तब uh, फिर मैंने डिसाइड करा, uh, तब जब सेकंड ईयर में पता चला अपने फ्रेंड से और uh, फिर हमारी सीनियर भी थी जिन जिनके थ्रू हमें पता चला कि NIMCET भी एक एग्ज़ाम है जिसके थ्रू एम सी एंट्रेंस में एनआईटी के लिए सिलेक्शन होता है। तब डिसाइड करा कि हाँ हो पाएगा या नहीं। तब तो ये सोच में मतलब डिसाइड सोच रहे थे कि हो पाएगा या नहीं, तो फ- उस टाइम नहीं ज्वाइन करा मैंने कुछ भी। फिर फाइनली मैं सोचा कि चलो एक बार ट्राई करते हैं। फिर लोगों से भी बोल अ, मतलब फ्रेंड से भी पूछा जो ऑलरेडी ज्वाइन कर चुकी थी ये इम्पेटस, तो मैंने उससे पूछा कि पता नहीं हो पाएगा या नहीं, बोलती तू एक बार ट्राई कर तो इससे हो जाएगा। फिर मैंने पेन सोचा पेन ड्राइव से स्टार्ट करते हैं। तब फिर पेन ड्राइव से स्टार्ट करा तो सर ने बोला कि तुम जब भोपाल की हो तो तुम यहीं पे आके फिजिकल क्लास अटेंड करो और यहीं मतलब अ, यहाँ पे क्लास आओ रेगुलर और यहीं से स्टार्ट करो। तब म, फिर मैंने हफ्ते भर क्लास अटेंड करके देखी और फिर मैंने जब देखा कि सब अच्छे से हो रहा है तो मैंने फिर क्लास फिजिकल क्लास ही कंटिन्यू करी। फिर अ, फिर यहाँ पे जब दे- आती थी तो देखती थी कि बस सब बहुत सारी बुक्स सॉल्व कर रहे थे जो मुझसे नहीं होती थी। मैं बड़ी मुश्किल मतलब अ, बहुत कम क्वेश्चन कर पाती थी और सब तीन तीन चार चार बुक उस टाइम कर लेते थे, उनकी मतलब इतनी कैपेसिटी थी। तब मैंने डिसाइड मैंने सोचा कि पता नहीं सब इतना सारा कर रहा है, फिर मैंने कहा रहने दो, मुझसे जितना बन रहा है मैं पहले उस उतना ही करती हूँ। तो मैं सारी बुक नहीं सॉल्व करती थी, मैं सिर्फ एक ही बुक सॉल्व करती थी। और मतलब मैं ट्राई करती थी कि मैं अपने कम क्वेश्चन को ही उनके थाउजेंड क्वेश्चन, अगर वो थाउजेंड क्वेश्चन कर रहा हूँ और मैं सिर्फ टेन कर पा रही हूँ तो मैं ट्राई करती थी कि मैं उन्हें उतने ही उनके मतलब अपने दोस्त क्वेश्चन को उनके थाउजेंड के बराबर कर सकूँ। और अ, फिर मैंने यहाँ पे सब अ, फिर मैंने अपनी पढ़ाई स्टार्ट करी और मतलब फाइनल ईयर था तो थोड़ा सा हार्ड था कि प्रेशर वगैरह था, लेकिन लास्ट के दो ईयर थोड़े से कॉलेज में दिए थे तो फाइनल ईयर में ये चीज़ ख़त्म हो गई थी।
फाइनल ईयर में ये चीज़ खत्म हो गई थी, कम क्लासेस जाते थे, हफ्ते में एक आध बार चले जाते थे और उसी टाइम थोड़ा बहुत देख लेते थे कि कॉलेज में क्या चल रहा है और पढ़ाई वगैरह भी उसी टाइम देख लेते थे। उसके बाद यहाँ पे स- वो फिर टेस्ट वगैरह होते थे, मैं टेस्ट वगैरह पेपर वगैरह देती थी और उनके साथ एनालिसिस करती थी। अ, फिर कोविड आ गया तो जिसके चक्कर में ओपन बुक हुआ, सब हुआ, ये सब हुआ, तो जिसके कारण हमारे रिजल्ट भी ठीक ठाक हो गया था और जो हमें अ, ग- जो एग्रीगेट चाहिए था वो भी मिल गया था। तो बस यही है। Thank you sir.
देखिए, जैसे अभी आपने अनामिका से सुना, ये फाइनल ईयर वाले बच्चों के साथ कई बार प्रॉब्लम होती है, या जैसे अभी मान लीजिए 6 मंथ बचे हैं, तो हर बच्चे का अलग-अलग पढ़ाई का पैटर्न होता है। कुछ 2 बुक सॉल्व करते हैं, कुछ 3, कुछ पहले से पढ़ रहे होते हैं। ऐसे में कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, स्पेशली फाइनल ईयर वाले। उनको लगता है अगर हमने इतनी गाइड सॉल्व नहीं की तो क्या होगा। तो जैसे इसने समय रहते डिसाइड कर लिया कि मैं जो कर सकती हूँ वो करूं। मैं आपको भी यही बोलूंगा, आप इस चक्कर में कभी मत पड़ो कि आपको सारी गाइड सॉल्व करनी है, सारी बुक। आप कोई एक बुक ले लें, उसको अच्छे से सॉल्व करें। हर क्वेश्चन का ऐसा एनालिसिस करें कि इस एक क्वेश्चन पे 10 क्वेश्चन कैसे बनेंगे, 20 क्वेश्चन कैसे बनेंगे और क्या-क्या पूछा जा सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, जिसने इस बात का ध्यान रखा। तो अनामिका, एक आपको इस रैंक के लिए बहुत सारी बधाई। अब आगे बढ़ो और जीवन में ऐसे ही खुश रहो। लास्टली आप कोई मैसेज देना चाहते हैं तो जरूर दें, क्योंकि एज अ गर्ल्स आप क्या मैसेज देना चाहोगे और एज अ फ्रेशर आप क्या मैसेज देना चाहोगे? घर वगैरह के काम तो कुछ नहीं करने पड़ते थे ना?
नहीं।
हाँ, ये अच्छी बात है,
नहीं, मैं एज अ फ्रेशर ही मैसेज देना चाहूँगी सारे स्टूडेंट को कि अ, अगर आप अभी मतलब सर हम पहले सर पहले बोलते थे कि अ, मतलब पढ़ोगे तो या तो सिलेक्शन होगा या फिर नहीं होगा, लेकिन अगर नहीं पढ़ोगे तो डेफिनेटली नहीं होगा। तो मैं यही बोलती तो पढ़ाई करो, रिजल्ट की टेंशन मत लो।
वेरी गुड। देखिए कितनी अच्छी लाइन बोली कि पढ़ोगे तो होगा या नहीं होगा ये बात है, पर नहीं पढ़ोगे तो कुछ भी नहीं होगा। तो इस बात को याद रखिए, ये सब बच्चे आपके सामने, इनकी सक्सेस स्टोरी है और अभी बहुत सारे बच्चों की सक्सेस स्टोरी आप देखेंगे। और ध्यान रखिए, इन सबको ध्यान से सुनिए और समझिए और फिर अपनी लाइफ का डिसीजन लीजिए। Thank you and all the best.